प्यार दीवानों की तरह करेगा प्यार, नहीं रह पाएगा दूर, गुलाम बन जाएगा, आजमा कर देख लो। जी हाँ, यदि आप किसी से सच्ची मोहब्बत करते हैं और वह स्त्री पुरुष आपसे प्यार नहीं करता या नहीं करती और आप चाहते हैं उसको अपने करीब लाना, चाहते हैं उसको अपनी मोहब्बत में बेचैन करना, अपने प्यार में उसको पागल दीवाना बनाना, तो आज हम आपके लिए मोहब्बत में जीत हासिल करने का, प्यार में जीत हासिल करने का बड़ा ही पावरफुल और एक महाशक्तिशाली विधि टोटका अमल आज हम आपको बताएंगे, जिसको यदि आप अच्छे से समझ लेते हैं और जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे इस विधि को आप कर देते हैं तो पल भर में ही किसी भी लड़का लड़की को अपनी मोहब्बत में बेचैन कर सकते हैं, अपनी मोहब्बत में उसको तड़पा सकते हैं, अपने प्यार में उसको पागल दीवाना बना सकते हैं। लड़का लड़की हर समय आप ही के बारे में सोचेगी, हर समय आप ही के बारे में बात करेगी, आप ही के ख्यालों में वह खोई रहेगी। आप जैसे जैसे उससे चाहेंगे वह वैसे वैसे करने लगेगी। फिर चाहे वह स्त्री पुरुष कोई आपका पति हो, पत्नी हो, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड कोई भी हो, किसी के लिए भी आप इस विधि को कर सकते हैं। घर बैठे कर सकते हैं, मुफ्त में कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी तांत्रिक, मौलवी, बाबा, पंडित किसी के पास जाने की कोई आवश्यकता नहीं। आप खुद से इस विधि को कर सकते हैं, घर बैठे मुफ्त में कर सकते हैं। जी हाँ, फिर चाहे वह स्त्री पुरुष कोई आपका पति हो, पत्नी, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड कोई भी हो, किसी के लिए भी कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको इसकी पूरी विधि बताता हूँ कि कैसे और किस प्रकार से इसको आपको करना है। इसको करने के लिए आपको थोड़ी सी मेथी, ठीक है, और दो आपको लौंग की इसमें आवश्यकता होगी, यानी 21 दाने मेथी के आपको लेने हैं। सिर्फ और सिर्फ 21 दाने मेथी के ले लेंगे, उससे काम हो जाएगा आपका। या सवा मुट्ठी भी ले सकते हैं, लेकिन 21 दानों से भी आपका काम हो जाएगा। आपको क्या करना है, यह विधि आपको शनिवार, मंगलवार, गुरुवार किसी भी दिन इस विधि को कर सकते हैं। इसको करने के लिए दिन का भी कोई विशेष नहीं है, किसी भी दिन इस विधि को कर सकते हैं। बस आपको यह विधि शाम के समय करनी है, करीब 5 बजे के बाद, ठीक है, शाम को 5 बजे से बाद में यह विधि आप कर सकते हैं। सबसे पहले क्या करना है, अपने प्यार का मन ही मन ध्यान करना है, उसका चेहरा सा अपने दिलो दिमाग में आपको बसाना है, ठीक है। और एक मंत्र हम बता रहे हैं वशीकरण का, जो एक रियल मंत्र है, वो मंत्र आपको इसके ऊपर बोलना है। फिर इनका क्या करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो आपको क्या करना है, कौन सा मंत्र है वो ध्यान से देख लीजिए, मैंने लिख करके भी रखा हुआ है। इस मंत्र को आपको बोलना है, कितनी बार बोलना है, इसको कम से कम इसको 21 बार आपको बोलना है। जी हाँ, यह एक सिद्ध मंत्र है और वशीकरण का रियल मंत्र है। तो सिर्फ 21 बार के बोलने से ही यह अपना असर दिखा देता है, अपना असर इसका शुरू हो जाएगा, मतलब कि यह सिद्ध हो जाएंगी, ठीक है। कैसे बोलना है, ओम ह्रीम श्रीम अमुक में वश करु करु स्वाहा, करु करु श्रीम छा।
ठीक है, ओम ह्रीम श्रीम अमुक में वश करु करु श्रीम छा, ये आपको बोलना है। अमुक के स्थान पर यहाँ पर अपने प्यार के नाम का उच्चारण करना है। जो भी आपके प्यार का नाम है वो नाम आपको बोलना है। ठीक है, जब 21 बार ये बोल देंगे तो आप ये सिद्ध हो जाएंगी। अब इनको आपको मेथी दाने को लेकर और लौंग को ले जा करके घर से बाहर तुरंत चले जाना है, किसी सुनसान जगह पर जाना है। वहाँ पर तीन उंगल फुट तीन उंगल का गड्ढा खोदकर, करीब इतना गड्ढा खोद करके आपको उस गड्ढे में इसको दबा देना है। बस इतना सा कार्य आपको करना है। और इतना करने के बाद आप देखेंगे जिसके लिए भी यह विधि आपने की थी वह आपकी मोहब्बत में कैसे बेचैन हो जाएगा, कैसे वह आपकी मोहब्बत में तड़पने लगेगा। तुरंत आपके पास चली आएगी, आपसे संपर्क बनाने की कोशिश करेगी। और भक्तों, हम हाथ जोड़ के आपसे विनती करते हैं कि यह एक रियल और सच्चा टोटका है, इसका आपको गलत प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना है। यदि आप किसी से सच्ची मोहब्बत करते हैं, सच्चा प्यार करते हैं और उससे घर बसाना चाहते हैं, उसको खुश रख सकते हैं, तभी इस कार्य को आपको करना है और पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ इसको करना है, तभी इसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा।